दोस्तों, जल ही जीवन है, यह कहावत तो आपने कई बार सुनी होगी, जो कि सच भी है, लेकिन इन दोनों एक नए तरह का वाटर लोगों के जीवन में प्रवेश कर चुका है, जो black water के नाम से जाना जाता है। फ़िलहाल यह सेलिब्रिटीज के बीच काफ़ी पॉपुलर हो रहा है। मलाइका अरोड़ा, अनुष्का शर्मा और विराट कोहली जैसे फ़ेमस लोग इस black water की बोतल के साथ मीडिया द्वारा स्पॉट किए जा चुके हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आखिर ये black water है क्या? तो दोस्तों, black water एक एल्कलाइन वाटर है, जिसमें सामान्य जल के मुकाबले खनिजों की मात्रा अधिक होती है। यह सारी एल्कलाइन होने की वजह से इसका रंग काला होता है, इसीलिए इसे black water कहा जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये black water कैसे बनता होगा और इसको पी के फ़ायदा होता होगा या नुकसान, तो आप ज़्यादा सोचे मत, हम आपको आगे को पूरा बताते हैं। दोस्तों, black water एक alkaline water क्षारीय पानी है, जिसका पीएच लेवल सात से अधिक होता है। इसमें खनिजों की संख्या ज़्यादा होती है, जिसमें मैग्नीशियम, सोडियम, कैल्शियम और पोटेशियम जैसे खनिज शामिल होते हैं। वहीं पीएच लेवल आठ से नौ के बीच में होने के कारण यह एक अलग काले रंग में नज़र आता है। माना जाता है कि यह त्वचा के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, खास तौर पर उनके लिए जिन्हें पिंपल्स की समस्या रहती है। दोस्तों, इसके अलावा इसे पाचन तंत्र के लिए भी अच्छा माना जाता है और दावा किया जाता है कि यह गैस और अपच जैसी पाचन समस्याओं को भी दूर कर सकता है। साथ ही इससे डायबिटीज़ के मरीजों को भी लाभ मिलता है। वहीं अब ये बात सबको परेशान करती है कि black water और साधारण पानी में आखिर अंतर क्या है। दोस्तों, किसी भी भोजन या पेय पदार्थ के पीएच लेवल से उसके अम्लीय एसिडिक या क्षारीय एल्कलाइन होने का पता चलता है। वहीं पीएच की मात्रा ज़ीरो से फोर्टीन के बीच मापी जाती है। शुद्ध पानी का पीएच लेवल छह से सात के बीच होता है, जिसे न्यूट्रल अवस्था भी कहा जाता है। लेकिन क्षारीय एल्कलाइन जल का पीएच सामान्य तौर पर सात से अधिक होता है, जो प्योर वाटर से अधिक है। दोस्तों, अधिक पीएच का पानी प्राकृतिक तौर पर या आयोनाइजिंग के ज़रिए प्राप्त किया जाता है। black water में सत्तर से अधिक खनिज मौजूद होते हैं। कहा जाता है कि इसके सेवन से इंसान लंबे समय तक स्वस्थ रह सकता है। अब वही बात आती है कि black water कैसे बनता होगा। दोस्तों, black water या alkaline water दो तरह के होते हैं, नेचुरल black water और कृत्रिम आर्टिफिशियल black water. वहीं प्राकृतिक black water तब बनता है जब पानी चट्टानों से होकर झरने की तरह बहता है। यह पानी खनिजों को अपने साथ शामिल कर लेता है, जिससे इसका पीएच लेवल बढ़ जाता है। और वहीं कृत्रिम आर्टिफिशियल black water, ज्यादातर black water जिसे लोग पीते हैं वह आर्टिफिशियल होता है। इसे एक केमिकल प्रोसेस से तैयार किया जाता है, जिसे इलेक्ट्रोलाइसिस कहा जाता है। इस तकनीक में सामान्य पानी के पीएच लेवल को बढ़ाने के लिए एक आयोनाइजर नामक उपकरण का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, आयोनाइजर के निर्माताओं के अनुसार यह उपकरण बिजली से चलता है और पानी के अधिक अम्लीय एसिडिक और अधिक क्षारीय एल्कलाइन मॉलिक्यूल्स को अलग-अलग कर देता है।
इसके बाद अम्लीय पानी को बाहर निकाल दिया जाता है। हालांकि कई शोधकर्ताओं और डॉक्टरों के अनुसार ये दावे गुणवत्ता अनुसंधान द्वारा समर्थित नहीं है। आयोनाइजेशन से पहले यह सुनिश्चित करना जरूरी है कि कहीं मूल स्रोत से निकले पानी में पॉल्यूटेंट पदार्थ तो मौजूद नहीं है। कुछ वैज्ञानिक पानी को एल्कलाइन आयोनाइजर से जोड़ने से पहले आरओ इस्तेमाल करने की सलाह देते हैं, जो पानी के पीएच को बढ़ाने और खनिज जोड़ने में मदद करता है। अब वही बात आती है कि black water पीने के क्या फायदे होते हैं। दोस्तों, यह हड्डियों को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है और यह गैस संबंधी समस्याओं को दूर करता है। वहीं यह रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है, शरीर से टॉक्सिन को बाहर करता है। वहीं यह फिटनेस के दौरान यह शरीर को हाइड्रेट रखता है, कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। वहीं हाई ब्लड प्रेशर और मधुमेह को भी कम करता है और आयु में वृद्धि होती है। वहीं कहते हैं ना, अगर किसी चीज के फायदे हैं तो उससे जुड़े नुकसान भी जरूर होते हैं। दोस्तों, research में पाया गया है कि कुछ लोगों को इसके सेवन से जी मिचलाना, चक्कर आना, उल्टी आना, गैस संबंधी समस्याएं, मांसपेशियों में ऐंठन और घबराहट होना जैसी प्रॉब्लम से देखने को मिली थी। अब बात आती है कि क्या black water सुरक्षित है। दोस्तों, अभी alkaline water को लेकर कोई पुख्ता वैज्ञानिक प्रमाण नहीं है जो दावा करे कि इससे किसी तरह की स्वास्थ्य स्थितियों में सुधार होता है। वहीं मेडिकल एक्सपर्ट मार्केटिंग दावों पर विश्वास न करने की चेतावनी देते हैं। हालांकि दोस्तों, नेचुरल black water को सुरक्षित माना गया है क्योंकि इसमें प्राकृतिक खनिज शामिल होते हैं, लेकिन आर्टिफिशियल black water को लेकर सावधानी बरतने की सलाह दी जाती है, जिसमें उच्च पीएच की तुलना में कम अच्छे खनिज हो सकते हैं। साथ ही इसमें दूषित पदार्थ भी हो सकते हैं। दोस्तों, भारत में आपको कई ब्रांड के साथ black water देखने को मिलेंगे। सबसे ज्यादा डिमांड इवोकस कंपनी के black water की रहती है। इवोकस की हाफ लीटर की बोतल सौ रुपए में मिलती है, मतलब एक लीटर black water की कीमत दो सौ रुपये है। black water की एक बोतल में बत्तीस एम जी कैल्शियम, इक्कीस एम जी मैग्नीशियम और आठ एम जी सोडियम मौजूद होते हैं। वहीं दोस्तों, black water पीने पर इसका स्वाद बिल्कुल सामान्य पानी की तरह ही होता है, लेकिन पीएच लेवल अधिक होने की वजह से इसका रंग काला दिखाई देता है। वहीं कई लोग एनर्जी बढ़ाने के लिए इसका इस्तेमाल वर्कआउट या जिम के बाद करते हैं, इसीलिए इसे एनर्जी ड्रिंक या फिटनेस ड्रिंक भी कहा जाता है। तो दोस्तों, ये थी black water की हकीकत जो आज आपको पता चल गई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं आगे को किसी और वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।